प्रिय बच्चों, आपको हमने दोलन भाग एक और दोलन भाग दो में दोलन और सरल आवर्त गति के बहुत सारे पारिभाषिक शब्दों और विस्थापन के समीकरण, वेग के समीकरण, त्वरण का समीकरण, आवर्तकाल और आवृत्ति के समीकरण के साथ ही साथ सरल आवर्त गति कर रहे कण के गतिज ऊर्जा के बारे में, स्थितिज ऊर्जा के बारे में बताया था। अब हम देखेंगे कि गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का ग्राफ कैसा आएगा और विस्थापन और वेग का ग्राफ कैसा आएगा तथा कुछ ऐसे कण जो सरल आवर्त गति कर रहे हैं, जैसे स्प्रिंग से जुड़ा पिंड, सरल लोलक आदि के आवर्तकाल के व्यंजक निकालेंगे। साथ ही दोलनों के प्रकार, मुक्त दोलन, अवमंदित दोलन, प्रणोदित दोलन और अनुनाद के बारे में इस दोलन भाग तीन में हम चर्चा करेंगे। विस्थापन व वेग के मध्य ग्राफ। हमने सरल आवर्त गति कर रहे कण के विस्थापन का समीकरण y बराबर a साइन ओमेगा टी, वेग का v बराबर a omega cos omega t। इसको और हमने हल किया था omega under root A square minus Y square, और फिर त्वरण का देखा था, त्वरण बराबर माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई। ये चार समीकरण हमने दोलन भाग दो में देखे थे। अब समीकरण एक से, समीकरण एक से ए को हम नीचे ले जाएंगे तो y upon A equal to sine omega t. वर्ग करने पर y का वर्ग बटे ए का वर्ग बराबर साइन स्क्वायर ओमेगा टी, समीकरण नंबर पाँच। इसी तरह समीकरण दो से, ये हमारा समीकरण दो है, ए ओमेगा को नीचे ले जाएंगे तो v बटे ए ओमेगा बराबर कॉस ओमेगा टी, वर्ग करने पर वी स्क्वायर बटे A square omega square cos square omega t. ये हमारा हो गया समीकरण नंबर छः। अब समीकरण पाँच और छः को जोड़ेंगे। समीकरण पाँच व छः को जोड़ने पर तो जब बाएं पक्ष को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा वाई स्क्वायर बटे A square plus V square बटे ए स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बराबर sine square omega t plus cos square omega t. चलिए अब हम इसके आगे देखेंगे और हम sine square omega t plus cos square omega t का मान रखेंगे। अब बच्चों हम देखते हैं, आपने देखा sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा वाई स्क्वायर बटे A square plus V square बटे ए स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बराबर एक। चूंकि sine square omega t plus cos square omega t का मान एक होता है। यह जो अभी आप समीकरण देख रहे हैं, यह समीकरण एक दीर्घवृत्त के समीकरण से मिलता है। यह समीकरण दीर्घवृत्त एक्स स्क्वायर बटे A square plus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक से मिलता है। अतः विस्थापन व वेग के मध्य का ग्राफ एक दीर्घवृत्त होगा। तो इस प्रकार से हमारा इधर विस्थापन है और इधर हमारा जो वाई अक्ष है इस पर हम वेग लेते हैं। तो यह ग्राफ इस प्रकार से एक दीर्घवृत्त बनता है। यह एक दीर्घवृत्त बनता है जिसमें इसका मान आयाम है और ये आपका वेग का ए ओमेगा होता है। तो इस तरह बच्चों आपने देखा कि दीर्घवृत्त प्राप्त होगा यदि हम विस्थापन व वेग के मध्य सरल आवर्त गति में ग्राफ खींचेंगे।